नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? हमने चैप्टर वन कंप्लीट कर दिया है पूरा। उसका असाइनमेंट लिखने को भी मैंने कहा था आप लोगों को, तो उसका स्वाध्याय पूरा कंप्लीट कर लेना है, जितने उदाहरण करवाएँ वो, और साथ में स्वाध्याय के सारे क्वेश्चंस वो आपको कंप्लीट करने हैं। हम नेक्स्ट चैप्टर शुरू करने जा रहे हैं, परमाणु की संरचना। तो परमाणु परमाणु की संरचना में हमें मुख्य छः पॉइंट है हमारा इसमें। पहला है अपरमाणवीय कण, परमाणु मॉडल, बोर के परमाणु मॉडल के विकास की पृष्ठभूमि, हाइड्रोजन परमाणु के लिए बोर मॉडल, परमाणु के क्वांटम यांत्रिकीय मॉडल की ओर और, और परमाणु का क्वांटम यांत्रिकीय मॉडल। अब इसके अंदर से कई सारे मुद्दे हमें नहीं पढ़ने हैं, जैसे कि इलेक्ट्रॉन की खोज। इस बार जो थर्टी परसेंट डिलीट हुआ है कोर्स, उसमें अपरमाणुवीय कणों की खोज, उसमें इलेक्ट्रॉन की खोज, इलेक्ट्रॉन का आवेश द्रव्यमान अनुपात, इलेक्ट्रॉनों पर आवेश, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की खोज। परमाणु मॉडल में थॉमसन का परमाणु मॉडल और रुदरफोर्ड का परमाणु मॉडल नहीं पढ़ना है, हमें बोर का परमाणु मॉडल से अपना चैप्टर शुरू करना है। परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या भी नहीं है इसमें, समस्थानिक और समभारिक भी नहीं है, परंतु परमाणु संख्या बेसिक है और द्रव्यमान संख्या भी, इसलिए पहले हमें ये तो देखना ही पड़ेगा कि परमाणु क्या होता है। कोर्स में इस बार नहीं है, लेकिन बेसिक पता नहीं होगा तो ये चैप्टर आगे बढ़ नहीं सकता, इसलिए हम वो पढ़ेंगे कि परमाणु किसे कहते हैं, परमाणु अर्थात क्या। तो परमाणु शब्द जो है ग्रीक भाषा के शब्द एटम से उत्पन्न हुआ है, जिसका मतलब होता है ना काटे जाने वाला या अविभाज्य। पहले ये विचार कल्पना पर आधारित था, उसका कोई प्रायोगिक परीक्षण पाना संभव नहीं था, इसलिए ऐसा ही माना जाता था कि परमाणु अविभाज्य है। डाल्टन ने भी इसमें संदर्भ में अपना परमाणु सिद्धांत दिया था, उन्होंने भी कहा कि परमाणु अविभाज्य है। लेकिन जैसे जैसे खोजें आगे बढ़ते गईं और कई सारे वैज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया, तब ये पता चला कि परमाणु के मुख्य दो भाग होते हैं, एक अंदर का भाग जिसमें नाभिक कहते हैं और दूसरा होता है बाह्य भाग जिसमें इलेक्ट्रॉन भ्रमण करते हैं। नाभिक के अंदर होता है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन और उसके बाह्य भाग में इलेक्ट्रॉन भ्रमण करता है। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, बीच में P plus लिखा है, P plus that means the proton, N zero that is the neutron and E minus लिखा है मैंने, वो है इलेक्ट्रॉन। P plus का मतलब होता है प्रोटॉन धनावेशित होता है, न्यूट्रॉन उदासीन होता है और इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश होता है। तो मुख्य दो भाग और तीन घटक, ऐसे तो और भी कई अपरमाणुक घटक होते हैं, पर तीन घटक तो आपको याद ही रखने हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन नाभिक में और इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है, उसके बाहरी भाग में भ्रमण करता है। नेक्स्ट पॉइंट इसी में आता है हमारा, अब परमाणु क्रमांक अब आता है हमारा परमाणु क्रमांक। परमाणु क्रमांक किसे कहते हैं? तो नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को परमाणु संख्या या परमाणु क्रमांक कहते हैं और इसे संकेत में जेड से दर्शाया जाता है। इसे संकेत में इसका दूसरा डेफिनेशन ये भी हो सकता है कि उदासीन तत्व में उपस्थित प्रोटॉन अथवा इलेक्ट्रॉन की संख्या को परमाणु क्रमांक कहते हैं। शब्द यूज समझना, उदासीन तत्व, उदासीन तत्व है तो उसमें प्रोटॉन अथवा इलेक्ट्रॉन, सिर्फ कोई भी तत्व है, सिंपल तत्व है तो उसमें प्रोटॉन की संख्या है, लेकिन धन आयन और ऋणायन में ये लागू नहीं पड़ता है। आगे मैं धनायन और ऋणायन भी बताती हूँ, फिलहाल आप परमाणु क्रमांक समझिए। तो अभी हम देख रहे हैं नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या को क्या कहते हैं, परमाणु संख्या, और इसे संकेत में जेड से दर्शाते हैं। दूसरी चीज़ है द्रव्यमान संख्या। तो अभी मैंने डायग्राम में आपने देखा ही था कि नाभिक में क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या को द्रव्यमान संख्या कहते हैं और इसे न्यूक्लियॉन्स भी कहते हैं। यानी परमाणु का पूरा भार जो है वो किस पे डिपेंड करता है, नाभिक पर, जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या के कुल योग को क्या कहते हैं, द्रव्यमान संख्या अथवा परमाणु भार, और इसे संकेत में ए से दर्शाया जाता है। तो ए इज इक्वल टू हो जाएगा P plus N plus N zero. आगे इसी का एक एग्जाम्पल देखते हैं हम। तो एग्जाम्पल लिखा है, उसके पहले हम ये देख लो कि किसी भी तत्व को कैसे सांकेतिक निरूपण दिया जाता है। तो किसी भी तत्व का सांकेतिक निरूपण आप देख रहे हैं, मैंने लिखा हुआ है स्क्रीन पर ए ऊपर एक्स एंड जेड। तो ए क्या होता है, द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार, और एक्स है कोई तत्व, जेड है परमाणु संख्या, दैट मीन्स जे परमाणु संख्या, जेड जो नीचे दिया होगा आपको परमाणु क्रमांक या परमाणु संख्या, ऊपर जो दिया होगा वो द्रव्यमान संख्या that is proton plus neutron, और एक्स यानी किसी भी तत्व के लिए वो सिंबल है। इसी का एग्जाम्पल अगर हम आगे देख रहे हैं तो एग्जाम्पल है, सपोज यहाँ पर मैं आप देख रहे हैं थर्टी फाइव बी आर और ऊपर है एटी में प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या फाइंड करनी है। तो यहाँ पर जेड बराबर थर्टी फाइव और ए बराबर एटी, इस तत्व के लिए हमको प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन फाइंड करने हैं। तो P plus that is thirty five, thirty five के आगे आपका प्रोटॉन की संख्या, क्योंकि नीचे है तो नीचे क्या होता है, परमाणु क्रमांक, यानी प्रोटॉन कितने हो गए थर्टी फाइव। अब इलेक्ट्रॉन, जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या भी हो गई थर्टी फाइव। अब ए यानी परमाणु भार या द्रव्यमान संख्या जेड प्लस एन, तो जेड क्या है आपका? कितना दिया हुआ है? थर्टी फाइव दिया हुआ है। ए कितना दिया हुआ है? एटी दिया हुआ है। तो न्यूट्रॉन की संख्या मिल जाएगी आपको। तो 80 माइनस थर्टी फाइव तो दैट is the forty five. तो प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या क्रमशः कितनी मिल गई? Thirty five, forty five and thirty five. इसी में हम आगे चल रहे हैं अब। तो मैंने अभी आपको से बात की थी धन आयन और ऋण आयन की। तो जब कोई तत्व इलेक्ट्रॉन का दान देता है तो क्या बनाता है? पॉजिटिव आयन। और कोई तत्व जब इलेक्ट्रॉन का स्वीकार करता है तो क्या बनाता है? नेगेटिव आयन। जैसे कि एन ए, सोडियम। सोडियम अगर इलेक्ट्रॉन का दान देगा तो पॉजिटिव आयन बन रहा है। आपने देखा N A plus plus electron, that means वो एक इलेक्ट्रॉन का दान दे रहा है, इसलिए ऊपर प्लस वन आवेश है। कोई भी तत्व जितने इलेक्ट्रॉन का दान देता है या डोनेट करता है और स्थिर आयन बनाता है, उतना आवेश उसके ऊपर आता है। यहाँ पर इसने एक इलेक्ट्रॉन का दान दिया, इसलिए एन ए प्लस है। इस तरह मैंने नीचे लिखा है C L plus electron C L minus, यानी सी एल एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहा है और क्या बना रहा है? सी एल माइनस ऋण आयन क्लोराइड आयन बना रहा है। तो जितने इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा उतना ऋण आवेश उस तत्व के ऊपर आ जाता है और वो क्या बनता है? ऋण आयन बनता है। और कोई भी तत्व जितने इलेक्ट्रॉन का दान देता है उतना ही उसके ऊपर क्या आता है? धन आवेश आता है। अब इससे रिलेटेड भी एक एग्जाम्पल हम देख रहे हैं, जा रहे हैं आगे। किसी स्पीशीज में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन की संख्या क्रमशः 18, 16 तथा 16 है, तो इसका योग्य प्रतीक हमको देना है, यानी सांकेतिक निरूपण करना है। तो सबसे पहले हम कॉन्सेंट्रेट करेंगे प्रोटॉन पर। प्रोटॉन 16, इलेक्ट्रॉन 18 और न्यूट्रॉन है 16। तो मैंने पहले भी आपको कहा था कि 1 से 30 तक तत्वों के परमाणु क्रमांक आपको बिल्कुल याद कर लेने हैं। कम से कम 1 से 30 तक के तत्व, उनका सांकेतिक निरूपण आपकी बुक में मिल जाएगा। तो 1 से 30 तक के तत्वों के परमाणु क्रमांक उनके सांकेतिक निरूपण के लिए ध्यान से बिल्कुल याद कर लेने हैं। तो क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन होगा, आपको परमाणु क्रमांक पता होगा तो आपको तुरंत तत्व पता चल जाएगा। तो प्रोटॉन 16 है, जेड मिल गया आपको 16, लिखा है मैंने सामने। ए परमाणु भार क्या होता है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, तो 16 प्लस 16 कितना हो गया? 32। अब परमाणु क्रमांक 16 हो ऐसा तत्व है सल्फर, तो नीचे 16 लिखा, ऊपर 32 लिखा, सल्फर तो लिख दिया। अब आप देख रहे हैं माइनस टू, ये माइनस टू कहाँ से आया? तो मैंने क्या बोला था, कोई भी तत्व में जितने प्रोटॉन होते हैं उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर कोई उदासीन तत्व है तो उसमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है। न्यूट्रॉन की संख्या कैसे मिलती है? परमाणु भार में से प्रोटॉन की संख्या माइनस करने पर। तो हमको प्रोटॉन दिया है, इलेक्ट्रॉन कितने दिए? अठारह। अठारह दिए, इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ गई है, यानी इलेक्ट्रॉन उसने क्या किए हैं? स्वीकार किए हैं। कितनी इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ी है प्रोटॉन की अपेक्षा? दो।
दो बढ़ी है, इसलिए एस माइनस क्या आएगा?
More cell will be more more cell was in second week.
टू। तो आपका सांकेतिक निरूपण हो जाएगा सोलह S thirty two and S minus two. इस तरह अगर कोई धनायन दिया हो और इलेक्ट्रॉन की संख्या कम की गई है तो क्या आ जाएगा? धनावेश आ जाएगा। हम आगे जाते हैं।
ये number was sell more in second week than first.
आगे अब आपको इसमें पढ़ना क्या है? दो मॉडल मैंने बताया कि यहाँ पर थॉम्सन का परमाणु मॉडल और रुदरफोर्ड का परमाणु मॉडल इस बार आपको नहीं पढ़ना है, परंतु बोर का परमाणु मॉडल पढ़ना है।
ये number was sale more in second week than first week.
तो बोर के परमाणु मॉडल में आपको करना क्या है, इस लेक्चर में मैं जस्ट बताऊंगी और नेक्स्ट लेक्चर में इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो बोर का परमाणु मॉडल में जैसे कि द्रव्य के साथ विकिरण की परस्पर जो क्रियाएं होती हैं उनके अध्ययन से प्राप्त परमाणुओं से परमाणु और अणुओं की संरचना से संबंध में अत्यधिक सूचना प्राप्त हुई है। नील बोर ने इन परिणामों का उपयोग करके रुदरफोर्ड द्वारा जो मॉडल दिया गया था उसमें सुधार किया था। आप एक बार रीड तो कर ही लेना बुक में से रुदरफोर्ड का मॉडल, ताकि आपको आगे पता चले। तो बोर के परमाणु मॉडल के विकास में दो बिंदुओं की अहम भूमिका है। पहला है विद्युत चुम्बकीय विकिरण का द्वैत व्यवहार होना, द्वैत यानी डबल रोल, जिसका अर्थ होता है कि विकिरण तरंग तथा कण दोनों के गुण प्रदर्शित करता है। उसमें तरंग का भी गुण होता है और कण का भी गुण होता है। एंड नेक्स्ट पॉइंट है परमाणु स्पेक्ट्रम से संबंधित प्रायोगिक परिणाम। तो इससे क्या परिणाम प्राप्त होते हैं? तो ये दो मुद्दे बोर का परमाणु मॉडल पढ़ने से पहले हमें ये दो मुद्दों पर अपना ध्यान कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। तो आज के लिए पहले आप इतना तैयार कर लीजिए, उसके बाद हम नेक्स्ट पीरियड में या नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे की थियरी पढ़ेंगे। ओके बच्चों, नमस्ते।